तो हेई गाइज वेलकम टूवर यूट्यूब चैनल तो गाइज अभी जो आपने फोटो देखे उन फोटो में आपने मेरे फेस्बूक एकाउंट का नाम देखा ही होगा बहुती कूल और बहुती स्टाइलिस दिख रहा था तो आप लोगों को दोस्तो अपने फेस्बूक एकाउंट में अपना नाम ऐसा स्टाइलिस और कूल कैसे लिखना है और किस तरीके से आप अपने नाम को स्टाइलिस बना सकते हैं फेस्बूक एकाउंट में वो प्रोसेस दोस्तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हू तो प्लिस गाइस वीडियो को एंड तक जरूर देखना तो मेरा नाम है संजे और आप देखरें टेक मगाश्टर यूट्यूब चानल चलिए शुरू करते हैं तो गाइस सबसे पहले आपको अपना Chrome Browser Application दोस्तो ओपन कर लेना है या फिर आपको इसाभी Browser या फिर Google ओपन कर सकते हैं और यहाँ पर आने के बाद दोस्तो आपको सर्च कर देना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है दोस्तो Stylis Tax ऐसा लिख कर दोस्तो आपको सर्च कर देना है Stylis Tax यहाँ पर आप देख सकते हैं mobile screen पर तो यहां पर आपके सामने बहुत सारी website दोस्तो ओपन हो जाएगी तो यहां पर आपको जो website में आपको suggest करूंगा वही website आपको open करनी है तो यहां पर आप देख सकते है cool symbol.com यह website है इस तरीके की यहां पर इसका interface है तो इस website पर आपको click करना है और इसी website को आपको दोस साइगा तो यहां पर देखे input text ऐसा लिखा हुआ है तो जो भी आपका Facebook का account का अभी नाम है या फिर आप दोस्तो जिस जो भी नाम रखना चाहते है वो नाम यहां पर सबसे पहले आपको type कर देना है तो चलिए मैं यहां पर मेरा ही नाम दोस्तो type कर देता हूँ तो यहां आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने अपना नाम टाइप किया यहां पर इस वाले box में तो यहां पर नीचे देखे काफी सारे stylish और cool font यहां पर दिखाई दे रहे और यह बहुत ही ज्यादा यहां पर आप जैसे जैसे नीचे जाते जाएंगे तो सभी तरह के stylish font यहां पर आप अपना नाम रखना चाहते हैं वो यहां से आपको सिलेट कर लाक्न हें वहां कोई भी एक जो stylish नेम है वह दोस्तों सिलेट कर ला ता और फिर दोस्तो हम वहां पर stylish कोपी हो जाएगा अब उसके बाद यहां से आपको बैक कर लेना है अब दोस्तों आपको अपने एकाउंट में स्टाइलिस नेम कनवर्ट करने के लिए आपको फेस्बूक लाइट एप्लिकेशन की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि यह जो दोस्तों ओरिजिनल फेस्बूक का अयाप है उसमें दोस्तों इस्टाइलिस नेम अभी नहीं लग रहा है इसलिए आपको यूज करना पड़ेगा इस फेस्बूक लाइट का तो सबसे पहले आपको गूगल प्लेश्टूर से इस फेस्बूक लाइट को इन्स्टोल करना है और उसमें आपको वह एकाउंट login कर लेना है जिसमें आप stylish name रखना चाहते है तो जैसे आप दोस्तो Facebook light में अपना name वह stylish में change करें तो इस Facebook में दोस्तो ओ्टोमेटिक की वह आपका ID का name दोस्तो stylish में change हो जाएगा तो आपको Facebook Lite दोस्तो तो आपको open कर लेना है अब open करने के बाद दोस्तो simply आपको यहाँ पर देखिए उपर 3 line दिखाई दे रही है तो वहाँ पर आपको click कर लेना है तो अभी मैं दोस्तो यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कि account का name जो है वो दोस्तो simple name है तो अभी हम इसे दोस्तो जो copy किये था उस तरीके का नाम यहाँ पर convert करेंगे उसमें तो यहाँ पर दोस्तो यहाँ पर आने के बाद आपको simply नीचे scroll करना है और यहाँ पर आपको settings का option मिलेगा तो इस settings के option पर आपको click कर देना है तो सबसे पहला वाला option personal information उस पर आपको click कर देना है और उसके बाद दोस्तो यहाँ पर देखे सबसे पहला option name का रहा है तो यहाँ पर बगल में ही दोस्तो एडिट का option आपको मिल रहा है तो उस पर आपको click कर देना है तो अब दोस्तो यहाँ पर first name और सरनेम में यहां पर हम चेंज करेंगे तो सबसे पहले फर्स्ट नेम को मैं यहां से दोस्तो अटा देता हूँ और उसके बाद इस surname को भी दोस्तो आपको यहां से अटा देना है अब दोस्तो first name में यहां पर जो अभी हमने copy किया है उसे मैं यहां पर paste कर देता हूँ अब paste करने के बाद आप अगर surname पहले रखना चाहते है तो surname या फिर name पहले रखना चाहते है तो name को आपको पहले रखना है उसी तरीके से surname में भी आपको फिर से इस name को paste करना है और अपने name और surname को अलग-अलग कर लेना है तो यहाँ पर अब देखें मैंने पहले name लिखा उसके बाद surname में surname डाल दिया है तो आपको भी दोस्तो same to same इसी तरह का process करना है अपने mobile में उसके बाद simply यहाँ पर आपको review change पर click कर देना है अब जैसे आप वहाँ पर click करेंगे तो यहाँ पर दो option आएगे कि आप name और surname रखना चाहते है या फिर पहले surname और बाद में name वो आपकी मर्जी है जो भी आप चूज करना चाहते हों कर सकते है उसके बाद आपको अपने facebook account का password दोस्तो डालना है तो password आपको याद होना जरूरी है अगर याद नहीं है तो दोस्तो आप कैसे पता कर सकते हैं उसके बारे में भी मैंने वीडियो बनाया है तो आप अमारी youtube चैनल की playlist में जाकर facebook वाली playlist जो उसे चेक कर सकते हैं तो चलें यहाँ पर मैं अपने account का password डाल लेता हूँ अब दोस्तो password डालने के बाद simply आपको save changes पर यहाँ पर click कर देना है तो जैसे आप click करेंगे तो यहाँ पर देखें अभी जो यहाँ पर name दिखा रहा था वो यहाँ पर change हो चुका है और अब दोस्तो यहाँ पर जो stylish name हमने change किया है वो यहाँ पर आ चुका है तो यहाँ से हम back करते हैं और अपने account में जाकर दोस्तो देखते हैं कि वहाँ भी तर चेंज हुआ है या नहीं हुआ है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने रिफ्रेश किया तो यहाँ पर नेम जो है वो change हो चुका है अब दोस्तो यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि यहाँ से आप कोई भी नेम दोस्तो select करते हैं तो अगर दोस्तो फेस्स बुक में आपको वो name change नहीं होता है यहाँ से कोई भी नेम जोन होता है तो यहाँ से आपको कोई भी दूसरा name select करके change कर लेना है तो खेर दोस्तो इस तरीके से आप यहाँ पर अपने Facebook एकाउंट को Stylist एकाउंट में convert कर सकते हैं वो Stylist name लिख सकते हैं तो आई वोब की दोस्तो एक वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और साथ ही ऐसा ही और वीडियो पाने के लिए हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले